Hello Friends, Welcome back to Styling Lifestyle आज की वीडियो बहुत जादा informative होने वाली है तो बने रहे है मेरे साथ और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेगा बहुत कुछ आपको इसमें आज सीखने को मिलेगा तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो Friends, आज का हमारा topic है How to save paper जी हाँ, आप paper कैसे save कर सकते हैं आपको पता है paper कितना ज़्यादा important होता है क्योंकि paper बनता है trees से और trees कितने important है ये शायद मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है बट मैं आपके साथ एक fact ज़रूर शेयर करना चाहती हूँ कि it takes 17 trees to make one ton of paper जी हाँ, 17 trees to make one ton of paper और paper हमें बिल्कुल भी waste नहीं करना चाहिए तो मेरा ये वीडियो बनाने का motive इसलिए था कि being a tutor, मैं यही कोशिश करती हूँ कि मेरे students बिल्कुल भी paper waste ना करें मैं उनको रोज यही समझाती हूँ कि paper waste नहीं कियब करना चाहिए in fact, जैसे कि आप सब जानते है नया session स्टार्ट हो चुका है तो मेरी कोशिश ही ही रहती है कि कोई भी student नया course ना ले हो सके तो वो किसी पुराने student का या अपनी किसी senior student का या अपनी किसी करदन का ही वो अगर course ले तो essay में काफी फायदा होता है पैसे भी बच जाते हैं आप money save कर सकती है और paper भी बच जाता है और essay में आप किस तरीके से और क्या tips हैं जिससे आप paper save कर सकते हैं मैं actually क्या करती हूँ कि जैसे आपको पता है last year का session जो भी खतम हुआ है तो उसमें पुरानी notebook बच्चों की काफी जादा बच जाती है तो ऐसे में कुछ notebooks ऐसी होती है जो की सिरफ जिनके सिरफ 5-10 pages ही भरे होते हैं तो ऐसे में मैं क्या करती हूँ उन 5-10 pages को निकाल के पूरी की पूरी वो separate नई notebook बन जाती है दुबारा से आप उसको cover करके एक नई notebook की तरह उसको use कर सकते है या फिर कुछ notebooks ऐसी होती है कि जिनके सिरफ 5-10 pages ही बचे होते हैं unused होते हैं और बाकी पूरी notebook filled होती है तो ऐसे मैं आप क्या कर सकते हैं उन notebooks को आप बिलकुल भी ना फैक हैं और उन notebooks में से जितने भी unused pages हैं उनको आप निकाल ले separately तो अभी मैंने यही काम किया था तो मेरे दो स्टूरेंट्स के आप इश्वास नी करेंगे मेरे दो स्टूरेंट्स के इतने सारे unused paper जो कि मैंने नोट बुक्स में last case किसी में 5 paper से किसी में 10 paper से तो वो मैंने निकाले तो इतनी जादा notebook के papers मुझे मिले कि इतना बड़ा वो bundle बन गया था कि अप फिर क्या कर सकते हैं जब आपका यह bundle बन जाता है तो आप इसको stationery की shop पे ले जाके इसको thread bind करा सकते हैं या spiral bind करा सकते हैं for further use आप इसको rough notebook की तरह use ले सकते हैं मैं यही करती हूँ और जन notebook में मैंने बताया कि इस सरफ वो 5-10 years 15-20 pages ही भरे होते हैं तो ऐसे मैं आप उनके शुरू की pages निकालके आप उसको एक new notebook की तरह use कर सकते हैं और आप क्या कर सकते हैं कि मैं क्या करती हूँ जब मैं बिच्चों को पढ़ाती हूँ तो मैं उनको हमेशे ही कहती हूँ कि जैसे बिच्चों को जाहतर maths के लिए चाहिए होता है रिजिस्टर और notebook तो आप कोशिश कीजिए जैसे कि मैं पास अभी है नोट बुक है अगर इस तरह की नोट बुक हो या किसी भी तरह की notebook हो, register हो, school की notebook हो तो आजकल थोड़े wider pages होते हैं खास वर से register के तो आप उनको बताईए कि जब भी आप questions करें चाहे आप maths के questions करें तो बीच में एक margin line पहले आप लगाएं उसके बाद उस page को utilize करें तो कभी-कभी हम क्या करते हैं कि बच्चे बीच में margin नहीं लगाते हैं और ऐसे ही काम करना शुरू कर देते हैं और वो center में लिखते हैं ना left portion बच पाता है ना right portion बच पाता है और वो content भी तना ज़ादा नहीं होता तो आप कोशिच कीजिए कि आप पहले से ही उन note books पे margin लगवाईए जो बच्चे घर में यूज़ करते हैं स्कूल की note books में तो नहीं लेकिन घर में यूज़ करने वाले note books में आप ऐसा कर सकते हैं या अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो आप खुद उनको questions लिख के दीजे ताकि वो उस ही page पर ना करें तो ये थी मेरी कुछ टिपस जो कि मैं खुदी उस करती हूँ I hope you like this video if you like this video then give this video a big thumbs up share कीचे अपने friends के साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे पताए आपको कॉंसे टेप अच्छी लगी comment करके और हो सेके तो चनाल को subscribe कीचे थैंक यू